यस स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है cma foundation स्टूडेंट्स के लिए। अगर आप cma foundation स्टूडेंट हो और आपका एग्जाम दिसंबर 2023 में है, तो आज से लेके ऐसे लेके आज 10 दिसंबर से लेके 17 दिसंबर, यानी 17 दिसंबर को आपका एग्जाम है, तो 16 दिसंबर की बात करेंगे। 6 दिन में हम किस तरीके से प्रिपरेशन करें कि आपका दिसंबर 2023 का एग्जाम क्लियर हो जाए, क्वालिफाइड कर जाए। जस्ट, uh, मैं ये एक्सपेक्ट, uh, एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आपसे कि आपका पूरा स्टडी हो चुका है और आप एज अ रिवीजन चाहते हो कि सर मैं एज अ रिवीजन बेस पे और थोड़ा आप हार्ड वर्क करेंगे तो दिसंबर 2023 एग्जाम पास हो जाएंगे। मैं बस आपको गाइड करूंगा, जो जो बता रहा हूँ उतना कर लोगे, दिसंबर 2023 एग्जाम पास होने के, अ, 50% चांसेस बढ़ जाएंगे आपके। तो चलिए हम अपडेट स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना, ताकि cma exam regarding कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, अनाउंसमेंट और नोटिफिकेशन आप मिस ना कर पाए। ना अपडेट स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे जो कि क्वेरी आती है सर cma foundation exam जो दिसंबर 2023 में है उसको क्वालिफाइड करने के लिए हमें क्या-क्या करना चाहिए। उसके लिए काफ़ी अपॉर्चुनिटी है आपके पास, अगर आप उसे यूटिलाइज करेंगे तो आराम से पास हो जाएंगे। First of all cma foundation का स्टूडेंट हो, ओल्ड सिलेबस हो या फिर न्यू सिलेबस का हो, आपको आपका एम क्यू पी जो icmai ने प्रोवाइड किया है, मॉक टेस्ट पेपर जिसे कह सकते हैं, और न्यू सिलेबस वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या एम क्यू पी और न्यू सिलेबस ओल्ड सिलेबस के लिए मॉक टेस्ट पेपर, आपको सेट 1 सेट 2 दोनों रिलीज़ किया गया है। आप इसे अच्छे से डिटेल अच्छे से बैठ के स्टडी करना, M Q P set 1 set 2 clear कर लेना, एंड ओल्ड सिलेबस का हो तो मॉक टेस्ट पेपर जो आपका icmai ने प्रोवाइड किया है उसे भी, अ, क्रैक कर लेना, मतलब पढ़ लेना। एक काम ये कर लेना। सेकंड ऑफ ऑल icmai का ऑफिशियल वेबसाइट पर ना स्टूडेंट कनेक्ट पोर्टल मिलेगा आपको। स्टूडेंट कनेक्ट पोर्टल पे स्क्रॉल डाउन करके एकदम नीचे जाएंगे तो एमसीक्यू का एक सेक्शन दिखेगा, एमसीक्यू बीट है एक्चुअली ये। फाउंडेशन का सेक्शन दिखेगा। फाउंडेशन में चारों सब्जेक्ट आपको दिख रहे होंगे। इन चारों को डाउनलोड करके मैं grow knowledge telegram channel पे शेयर कर दे रहा हूँ। जो जो बोल रहा है सब कुछ ग्रो डाउनलोड करके आज grow knowledge telegram channel पे शेयर कर दूंगा। तो सभी से रिक्वेस्ट करूँगा जाके ज्वाइन कर लेना। पॉइंट नंबर 2 कि आपको कंटेंट ऑफ एमसी की एमसीक्यू पूरे cma foundation के ये चारों सब्जेक्ट के अच्छे से क्लियर करना है, पढ़ना है, लिख के पढ़ना है। जो जो बता रहा हूँ लिख लिख के पढ़ेंगे तो अच्छे से आएगा आपको। पॉइंट नंबर 2 ये कर लेना आप, इससे भी आपकी स्ट्रेटेजी बढ़ जाएगी। आफ्टर that आपका सीएमए स्टूडेंट्स ई बुलेटिन आपको दिखेगा। ई बुलेटिन पे क्लिक करना, जितना cma foundation का दिख रहा है, नवंबर का, अक्टूबर का, सितंबर का, अगस्त का एंड मार्च का, मतलब मार्च, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, ये फाइव मंथ पाँच आपका जो ई बुलेटिन इसे डाउनलोड करके मैं grow knowledge telegram channel पे इसे भी शेयर कर दूंगा, इसको भी आपको गो थ्रू करना होगा। और ये सब करने के बाद अगर आपका ये भी हो गया कि एमसीक्यू भी हो गया, एमक्यूपी भी हो गया, या फिर मॉक टेस्ट पेपर भी होगा, ई बुलेटिन भी हो गया, तो आपको आरटीपी जो रिवीजन टेस्ट पेपर होते हैं प्रीवियस ईयर के, हालांकि ओल्ड सिलेबस दिसंबर तक रहेगा, तो प्रीवियस ईयर के भी आरटीपी आप अगर कैरी करते हैं तो आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता है। एंड ख़ास करके आप अपना icmai का मॉड्यूल जो आपका किताब है उसे फॉलो करना, आपके एग्जाम में पास होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। Grow knowledge telegram channel join कर लेना। आज से ही CMA foundation का एमसीक्यू जो होगा मैं शेयर करा, शेयर करेंगे grow knowledge telegram channel पे। डेली बेसिस पे no more ten to thirty, thirty fifty MCQ आपको grow knowledge telegram channel पे मिलेगा, ताकि आपका एग्जाम क्वालिफाइड करने में ज़्यादा टाइम ना लगे और आराम से अच्छे से आप पास हो जाए। बस याद रहे कि आपको हार्ड वर्क ज़्यादा लगेगा, बट हार्ड वर्क जा रहा है तो पास होने के चांसेस भी तो बढ़ रहा है, ये भी ध्यान देना। इतना कर लो, एग्जाम आराम से पास हो जाओगे। Thank you students, hopefully update आपको समझा। इनकेस आपके माइंड में कोई भी डाउट आए कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना। Thank you students.